दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को bihar daroga एग्जाम के लिए डिटेल सिलेबस के बारे में बताएंगे। 2023 न्यू एग्ज़ाम का अपडेटेड सिलेबस क्या है, तो चलिए डिटेल सिलेबस आप सभी देखिए। और सबसे ज़रूरी है दोस्तों एग्ज़ाम के लिए कि क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है। ये जो दोस्तों नहीं शब्द है यही आपका रिजल्ट दिलाएगा। अब देखिए, अगर आप सोचिएगा कि हम 100 में से 100 की तैयारी करेंगे, इस 100 के चक्कर में क्या होगा कि जो कटऑफ है पीटी एग्जाम का 60-65, ये कटऑफ सीमा को ही नहीं आप पार कर पाइएगा, यानी रिजल्ट ही नहीं हो पाएगा इस 100 के चक्कर में। तो कौन-कौन से ऐसे टॉपिक है जो आपको नहीं पढ़ना है और कहाँ से पढ़ना है, यानी कौन-कौन सा book पढ़ना है करेंट अफेयर्स के लिए, जीके के लिए, सभी चीज़ों के बारे में आपको एक ही वीडियो में डिटेल्स जानकारी मिलने वाला है। तो चलिए bihar daroga एग्जाम का न्यू अपडेटेड सिलेबस देखिए, कौन-कौन से टॉपिक आपको पढ़ना है। अभी देखिएगा दोस्तों, नया वाला जो एग्ज़ाम है 16 जुलाई वाला मध्य निषेध दरोगा का जो एग्ज़ाम लिया गया था, तो इस एग्ज़ाम में दोस्तों इंग्लिश से भी क्वेश्चन पूछा गया। अब आप कहिएगा सिलेबस में तो इंग्लिश नहीं है, तो देखिए एग्ज़ाम है, अब ये है कि इंग्लिश से क्वेश्चन आया है तो सबके लिए आया है। अब आपके कहने से कुछ होने वाला तो है नहीं। हिंदी से भी क्वेश्चन पीटी एग्ज़ाम में पूछा गया है, तो यहाँ पर आपको इंग्लिश हिंदी सभी चीज़ों के बारे में डिटेल सिलेबस के बारे में देख लीजिए, फिर आपको संपूर्ण जानकारी मिल जाएगा। अभी दोस्तों सबसे पहले आप सभी को दरोगा एग्जाम के लिए फॉर्म फिलअप करना है। तो फॉर्म भरने के बाद क्या होगा कि आपका पीटी यानी कि प्रारंभिक परीक्षा होगा। पीटी एग्जाम आप पास कीजिएगा तो इसके बाद जो होता है दोस्तों मेंस एग्जाम, और पीटी एग्जाम में वैकेंसी का 20 गुना, तो 20 गुना रिजल्ट दिया जाएगा और बाकी जो स्टूडेंट है ये रेस से बाहर यहाँ से हो जाएंगे। तो अभी आपके लिए सबसे जो मेन कंपटीशन है दोस्तों पीटी एग्ज़ाम पास करना। अब आप सोच रहे होंगे कि पीटी में 20 गुना रिजल्ट आ जाएगा तो हम आसानी से पास हो जाएंगे, तो ऐसा नहीं है। आपको इसमें भी अच्छा खासा स्कोर करना पड़ेगा तभी रिजल्ट हो पाएगा। तो पीटी के बाद होता है मेंस एग्ज़ाम यानी कि मुख्य परीक्षा, और इस मेंस में दोस्तों दो पेपर होता है। पहला पेपर होता है हिंदी का जो कि क्वालिफाई होता है, इस 100 में से आपको बस 30% मार्क्स लाना है, इसका मार्क्स मेरिट में नहीं जुटेगा। दूसरा पेपर यहाँ पर है जीएस जनरल स्टडीज, जो कि मैथ रीजनिंग जीके साइंस वाला पेपर है, और इसी पेपर में दोस्तों 100 क्वेश्चन का ये टोटल पेपर होता है। मार्क्स की बात करें तो एक क्वेश्चन 2 मार्क्स का है, यानी 200 का। इसी पेपर में मार्क्स के आधार पर आपका मेरिट बनने वाला है। ये तो हो गया 100 डिटेल्स। मेंस पास कीजिएगा तो इसके बाद होगा फिजिकल टेस्ट। फिजिकल टेस्ट दरोगा में क्वालिफाई है, फिजिकल पास हो जाइएगा। इसके बाद आएगा मेरिट लिस्ट, और मेरिट लिस्ट आने के बाद आप फाइनली दरोगा बन जाइएगा। तो अब बताइए दोस्तों कि आप में से किसका किसका सपना है डबल स्टार यानी bihar daroga बनने का, किसका किसका ड्रीम जॉब है bihar daroga, फटाफट आप सभी कमेंट करके बताइए। तो यहाँ से आपको शॉर्ट जानकारी हो गया। अब चलिए डिटेल सिलेबस के बारे में देखिए। पीटी एग्जाम में आपको कौन-कौन से टॉपिक पढ़ना है। पीटी में देखिएगा तो मैथ भी पूछा जाता है, तो सभी चीज़ों के बारे में आपको डिटेल सिलेबस बताने वाले हैं।
अब ये जो आपके सामने दिख रहा है दोस्तों, ये ऑफिशियल सिलेबस है। यहाँ पर आप देखिएगा पाँचवें नंबर पॉइंट में है नियुक्ति की प्रक्रिया यानी सिलेक्शन प्रोसेस। तो जो अभी आपको शॉर्ट में बताए हैं, प्रारंभिक परीक्षा, mains exam, physical, merit list, इसी के बारे में यहाँ पर डिटेल्स में दिया हुआ है। तो देखिएगा यहाँ पर आवेदन पत्रों के संग्रहण के उपरांत समीक्षा की जाएगी। तो वैसे अगर आप फॉर्म सही से फिलअप करते हैं तो रिजेक्ट इसमें किसी का नहीं के बराबर होता है। इसके बाद होगा आपका लिखित परीक्षा, जो कि दो चरणों में होगा, प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा। और ये होता है बहुविकल्पी यानी ऑब्जेक्टिव वाला एग्जाम होगा, चार ऑप्शन वाला। और ये जो परीक्षा है दोस्तों, आप सोच रहे होंगे कि ऑनलाइन, ऑनलाइन ये नहीं होगा, ऑफलाइन ओएमआर सीट पर ही ये परीक्षा लिया जाएगा। तो आप ये बताइए कि आपके अनुसार कौन सा पैटर्न बेहतर है, ओएमआर सीट वाला या फिर सीबीटी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट? आप अपनी राय कमेंट करके बताइए। पीटी एग्जाम में दोस्तों आपसे मिक्स करके टोटल 100 क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब ये 100 क्वेश्चन कौन-कौन से सब्जेक्ट से रहने वाले हैं, तो यहाँ से आप देखिए। इसके बाद देखिएगा ये जो 100 क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन है 2 मार्क्स का, यानी आपकी जो परीक्षा है टोटल 200 मार्क्स की। लेकिन आपके लिए सहूलियत रहेगा कि आप क्वेश्चन वाला पैटर्न को समझिए, ये आप ध्यान रखिएगा। 100 क्वेश्चन, 100 में पीटी में बात करें, पिछली बार इकसठ क्वेश्चन बनाने पर रिजल्ट हुआ था। पिछली बार का क्वेश्चन बहुत हार्ड पूछा गया था 2020 2213, जिसमें मेरा भी रिजल्ट हुआ था। तो ये जो पीटी एग्जाम देखेगा तो दिसंबर 2021 में लिया गया था। तो इस वाले में दोस्तों बहुत हार्ड आया था। अभी वाला 2023 का जो पैटर्न है, 2023 में क्या है कि क्वेश्चन बहुत हार्ड नहीं पूछा जा रहा। अब नहीं पूछा जा रहा है तो अब आप सोच रहे होंगे कि मेरे लिए फ़ायदा है, तो नहीं दोस्तों, अगर हार्ड क्वेश्चन रहता तो आप बहुत कम पढ़ के भी, यानी फिक्स फिक्स चीज़ें पढ़ के भी रिजल्ट ले सकते थे। लेकिन अब यहाँ पर क्या है कि आसान क्वेश्चन आ रहा है तो आपको लगभग अब सभी टॉपिक पढ़ना पड़ेगा। पहले यहाँ पर पिछली बार इकसठ क्वेश्चन पर रिजल्ट हुआ था, तो इस बार आपको 75 प्लस का टारगेट रखना है। मिनिमम कटअप की बात करें तिहत्तर चौहत्तर से कटअप कम जाने वाला नहीं है। जो अभी वाला क्वेश्चन का पैटर्न पूछा गया था, अगर क्वेश्चन का लेवल हार्ड आया तो आपको थोड़ा डाउन कटअप देखने को मिलेगा। अगर इससे भी आसान आ गया तो 80 भी कटअप जा सकता है। तो ये बाद की बात है, लेकिन यहाँ से आपको एक अंदाज़ा हुआ होगा। तो देखिए आपको पैटर्न आसान आए हार्ड आए, इससे डरना नहीं है, बस अपनी तैयारी को बेहतर करके जाना। अगर आसान आएगा तो ज़्यादा बनाइएगा आप, अगर हार्ड आएगा तो कम बनाइएगा। तो वहाँ पर क्या होता है कि कटअप भी कम ही जाएगा। तो पीटी एग्जाम यहाँ पर 100 का हो गया, जिसमें आपको 30% मार्क्स लाना पड़ता है। लेकिन 30 पर आपका रिजल्ट होगा नहीं, जैसा कि अभी आप लोगों को बताया, इसमें लगभग आपको 75% स्कोर करना पड़ेगा। आपको ये टारगेट रखना है, भले कट यहाँ पर बात करें पीटी में बहत्तर तिहत्तर पर रिजल्ट हो जाए वो अलग बात है, लेकिन आपको टारगेट हमेशा अधिक रख के चलना है।
तो पीटी एग्जाम की बात करें तो टोटल सौ क्वेश्चन हो गए, एक क्वेश्चन दो मार्क्स का। पीटी एग्जाम में वैकेंसी का बीस गुना रिजल्ट दिया जाता है। इसके बाद होता है मुख्य परीक्षा। मुख्य परीक्षा देखिएगा तो मुख्य परीक्षा यानी मेंस एग्जाम में दो पेपर है। पहला पेपर है समान हिंदी और ये हिंदी वाला पेपर आपको देना पड़ेगा। पहली पाली में परीक्षा दस बजे से बारह बजे के बीच में जो है हिंदी वाला पेपर होगा। इसके बाद दूसरी पाली में दो बजे से लेकर के चार बजे उसी दिन सेम दिन समान अध्ययन वाला पेपर होगा और हिंदी का मार्क्स मेरिट में नहीं जोड़ा जाता। ये जो है सिर्फ तीस प्रतिशत क्वालिफाई मार्क्स है और पीटी का मार्क्स मेरिट में नहीं जुटेगा। दूसरा जो पेपर है दोस्तों यहाँ पर समान अध्ययन का, जो कि यहाँ पर जनरल स्टडीज हो गया। अब इसमें देखिएगा यहाँ पर पैटर्न में आप तो समान अध्ययन है, समान विज्ञान है, नागरिक शास्त्र है, भारतीय भारतीय इतिहास है, भारतीय भूगोल, गणित एवं मानसिक योग्यता जांच यानी रीजनिंग है। तो मेंस का जो पैटर्न है दोस्तों, पीटी में क्या है कि सिलेबस में आप देखिएगा तो मैथ रीजनिंग नहीं दिया हुआ है, जिसके बारे में यहाँ पर आप देख सकते हैं। पीटी का जो पैटर्न है, पीटी में बस यहाँ पर ये लिखा हुआ है कि परीक्षा की अवधि दो घंटे की होगी और उक्त पत्र में समान ज्ञान एवं समसामयिक मुद्दे से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। तो दरोगा एग्जाम की बात करें दोस्तों, दरोगा का जो चरण रहा है आप देखिएगा तो टोटल तीन चरणों में रहा है। सबसे पहले बात करें, देखिए बीपीएसएससी आयोग ये नहीं है कि 10-15 साल से है यहाँ पर एग्जाम लिया जा रहा है। 2017 में पहली बार इसको गठन ही किया गया और फर्स्ट एग्जाम जो है 2018 में लिया गया था, मार्च 2018 में, जो कि 2017 वैकेंसी है। इससे पहले बिहार कर्मचारी चयन आयोग की ओर से दरोगा से संबंधित परीक्षा ली जाती थी, ग्रेजुएट लेवल, द्वितीय स्नातक स्तरीय, प्रथम स्नातक स्तरीय, इन सभी के साथ निकाला जाता था। तो 2017 से बात करें 2020 भर्ती तक, जिसका एग्जाम जो है दोस्तों 2021 में लिया गया है लास्ट। 2019 भर्ती वाला का जो एग्जाम लिया गया था दिसंबर 2020 में। यहाँ तक का जो पैटर्न है दोस्तों लगभग सेम रहा है। यहाँ तक क्या होता था कि करेंट अफेयर्स अच्छा खासा पूछा जाता था। 2020 वाले पीटी में बात करें तो एक शिफ्ट में 31 क्वेश्चन आया था और दूसरे शिफ्ट में 33 क्वेश्चन करेंट अफेयर्स से ही पूछा गया था। तो ये 2020 तक हो गया और 2020 में पहली बार पाँच क्वेश्चन मैथ रीजनिंग का एंट्री हुआ। 2017 तक पीटी में नहीं पूछा जाता था मैथ रीजनिंग, बस जीके करेंट अफेयर्स पढ़िए। इसके बाद 2020 वाला जो बाईस सौ तेरह भर्ती था, जिसका एग्जाम 2021 में लिया गया दिसंबर 2021 में। अब इस एग्जाम में क्या हुआ दोस्तों कि 60-40 के रेशियो में क्वेश्चन पूछा गया। इसमें अब तक का सबसे हार्ड पेपर रहा है और बिल्कुल आउट ऑफ सिलेबस क्वेश्चन पूछा गया था। इसमें क्या था कि 60% जो आप पढ़े हैं जीके से रिलेटेड करेंट अफेयर्स, ये क्वेश्चन था। 40 क्वेश्चन बिल्कुल आउट ऑफ सिलेबस, जिसमें मनोविज्ञान, साइकोलॉजी, समाजशास्त्र, इन सभी विषयों से क्वेश्चन पूछ दिया गया था, जो कि जनरल कंपटीशन में नहीं पूछा जाता। तो बाकी कुछ जीके में वर्ल्ड जीके से ऐसे ऐसे क्वेश्चन थे जो जनरली बुक में नहीं दिया हुआ जा दिया हुआ रहता है, तो यानी आप बना ही नहीं पाइएगा। तो इस कारण से इसमें क्या हुआ कि कट ऑफ देखिएगा तो बहुत ही डाउन, मात्र इकसठ गया। और यहाँ पर आप देख ही सकते हैं तो मेरा कहने का मतलब ये है दोस्तों कि 2017 से 20 तक एक पैटर्न था, इसके बाद 2021 में नया पैटर्न पर यानी करेंट का थोड़ा सेक्शन डाउन किया गया, मैथ रीजनिंग का एंट्री करवाया गया, सात क्वेश्चन मैथ रीजनिंग से पीटी में पूछा गया। इसके बाद अभी वाला पैटर्न जो है दोस्तों 2023 में, जो कि अभी नए चेयरमैन के आने के बाद लिया गया है फर्स्ट एग्जाम पीटी का, जो कि 16 जुलाई का। इस एग्जाम की बात करें दोस्तों तो इस एग्जाम में क्या है कि हिंदी इंग्लिश का भी पीटी में एंट्री करवा दिया गया, यानी कि सेम बिहार पुलिस वाला पैटर्न से एग्जाम पूछा जा रहा है। और देखिएगा तो बिहार पुलिस के प्रीवियस ईयर से अच्छा खासा क्वेश्चन रिपीट हुआ है पीटी एग्जाम में। लगभग दोस्तों 25 से 30 क्वेश्चन डायरेक्ट इनडायरेक्ट रूप से प्रीवियस ईयर से ही पीटी एग्जाम में पूछा गया। पहले इतना प्रीवियस ईयर से पीटी एग्जाम रिपीट नहीं होता था, लेकिन अब अच्छा खासा रिपीट होने वाला लगा है। तो अभी देखिएगा बिहार पुलिस एग्जाम के लिए इस तरह से क्वेश्चन बैंक आप लोगों को प्रोवाइड करवा दिया और दरोगा में भी इसी तरह से सारा कुछ आप लोगों को देने वाले हैं। ये प्रीवियस ईयर का फॉर्मेट इस तरह से बिहार एसएससी, बीपीएससी, bihar daroga सभी एग्जाम का प्रीवियस ईयर दे देंगे, जिससे जो भी पीटी एग्जाम में लगभग 35 क्वेश्चन प्रीवियस ईयर से ही आपको देखने को मिलेगा। तो आप अगर इसको अच्छे तरीके से रट के जाइएगा तो आसानी से बना लीजिएगा। और इस तरह से जो वन लाइनर फॉर्मेट में है तो आप चार पाँच बार पढ़िएगा, उसी से आपको क्लियर हो जाएगा। यहाँ पर एक उदाहरण के लिए देखिएगा तो ये जो क्वेश्चन है ये 16 जुलाई वाला पीटी में देखिए बिहार पुलिस 8 मार्च से पूछा हुआ सेम क्वेश्चन। इसी तरह से 8 मार्च का आप पूरा पेज देखिएगा तो इसी शिफ्ट से पाँच छः क्वेश्चन हूबहू आ गया है। ये तो सिर्फ आपको एक पेज का यहाँ पर दिख रहा है। अब बात करते हैं कि आपको कौन सा प्रिपरेशन करना है। तो देखिए दोस्तों, दरोगा वाला जो 2021 का था ये दरोगा का मेन पीटी था और ये मध्य निषेध का है। तो आपको लग रहा होगा कि अलग एग्जाम है तो इसमें अलग आएगा। तो देखिए दोनों है तो दरोगा का ही है, दोनों का सिलेबस सब कुछ सेम ही है। तो आपको जो चलना है दोस्तों, इधर वाला को बिल्कुल भूल जाइए, 2021 पैटर्न 2023 को ध्यान में रखते हुए आपको चलना है। इस दोनों को अगर आप ध्यान में रखिएगा तो आपको क्या-क्या चीज़ों पर ध्यान देना है। तो सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों करेंट अफेयर्स की। तो देखिए कुछ भी पैटर्न हो, पैटर्न में भले हिंदी का इंग्लिश का कुछ का भी एंट्री हो जाए, रीजनिंग का हो जाए, लेकिन करेंट का वेटेज अच्छा खासा रहने वाला। अभी की बात करें तो लगभग 20 क्वेश्चन करेंट अफेयर्स से आएगा। तो इस 20 के लिए आपको करेंट अफेयर्स को अच्छे से पढ़ना है और हम आप लोगों को यूट्यूब पर भी जितने भी भिविया है, टॉपिक है, सब कुछ आप लोग करवा देंगे। बाकी एप्लीकेशन पर अगर आप तैयारी करना चाहते हैं, चाहते हैं कि आसानी से आपका रिजल्ट हो जाए, देखिए अभी आपके पास बहुत अधिक समय नहीं है। ये नहीं है कि आपके पास पाँच छः महीने का समय है, अभी आपके पास लगभग ढाई महीने का ही समय है। तो इस कम समय में आपको फिक्स फिक्स चीज़ें पढ़ के जाना है जिससे आपका रिजल्ट हो जाए। तो बेहतरीन तैयारी के लिए आप सभी एप्लीकेशन से ज़रूर जुड़ जाइए। रिजल्ट के लिए दोस्तों आपको करेंट अफेयर्स को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है। यहाँ से आप मेंस का तो पैटर्न देख लिए। मेंस में क्या होता है कि यहाँ पर मैथ रीजनिंग से 25 क्वेश्चन पूछा जाता है और 15 से लेकर के 18 क्वेश्चन साइंस से, बाकी जीके से वेटेज इसमें रहता है।
अभी आप पीटी का मेन देख लीजिए। अभी तो सबसे पहले आपको पीटी पास करना है, तो पीटी और मेंस का दोनों का अलग अलग पैटर्न है, जैसा कि अभी आपको बताई है। तो पीटी में क्या होगा दोस्तों कि आपको मिक्स करके सभी विषय से सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा। इस सौ में से क्या है कि बीस क्वेश्चन आपको करेंट अफेयर से पूछा जाएगा, पंद्रह से सोलह क्वेश्चन जो है साइंस से रहने वाला है। तो अगर आपको रिजल्ट चाहिए दोस्तों तो साइंस को, करेंट अफेयर्स को और मैथ की बात करें तो सात से लेकर के आठ क्वेश्चन मैथ रीजनिंग से पूछा जाएगा। तो देखिए मैथ रीजनिंग को आपको बिल्कुल भी इग्नोर नहीं करना है। मैथ रीजनिंग ही ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको दरोगा बनाएगा। अब क्यों बनाएगा तो देखिए मेंस में पच्चीस क्वेश्चन है, मेरिट मेंस के आधार पर बनना है, तो मेंस में आपका पच्चीस में पच्चीस सही होना चाहिए। अगर एक दो चार क्वेश्चन गलत होने पर होगा क्या कि आपका स्कोर अन्य अभ्यर्थियों से डाउन हो जाएगा, फिर आप रेस से बाहर चला जाइएगा। तो मैथ की बेहतरीन तैयारी कीजिए। अगर बेहतरीन तैयारी नहीं है तो एक स्पेशल बैच लेकर आने वाले हैं। अभी देखिएगा तो बिहार एसएससी इंटर लेवल की भी लगभग पंद्रह हज़ार पदों पर भर्ती आ रही है। ये बारहवीं पास पर ही रहने वाला है, तो उसमें अस्सी क्वेश्चन मैथ रीजनिंग का ही रहने वाला है। तो इसके लिए और बाकी दरोगा के लिए भी एक स्पेशल बैच लेकर आ रहे हैं, तो आप सभी मैथ रीजनिंग के लिए जुड़ सकते हैं। इसके बाद बात करें दोस्तों इंग्लिश की, तो देखिए इंग्लिश से चार क्वेश्चन पूछा गया और चार क्वेश्चन हिंदी से। अगर आप इंग्लिश मीडियम में पढ़े हैं तो इंग्लिश पे थोड़ा बहुत ध्यान दे करके जाइए। अगर आप नहीं पढ़े हैं तो बिल्कुल इग्नोर हिंदी को, आप बिल्कुल इग्नोर इंग्लिश को कीजिएगा, हिंदी को नहीं करना है। हिंदी में चार क्वेश्चन है, तो इस चार क्वेश्चन के लिए दोस्तों लगभग दो घंटा का हम आप लोगों को वीडियो प्रोवाइड करवाएंगे, इसी से कंप्लीट हो जाएगा। इसमें देखिएगा तो तत्सम तद्भव बाकी वर्णमाला टॉपिक से रिलेटेड समास संधि विच्छेद, ये सब चीज़ें में ये नहीं कि आपको बहुत याद करना पड़ेगा, बस इसका परिभाषा ट्रिक के साथ आप लोगों को बता देंगे, समझ लीजिएगा। और हिंदी जो है आपको मेंस में भी काम आएगा। तो अगर आप अभी पढ़ लीजिएगा पीटी के समय ही तो चार क्वेश्चन पाँच जो भी आएगा हिंदी से पाँच क्वेश्चन छः भी जा सकता है वेटेज। पहली बार कोई भी चीज़ें सब्जेक्ट अगर शामिल किया जाता है तो नंबर ऑफ क्वेश्चन कम पूछा जाता है, फिर दूसरी बार क्या होता है कि उसका वेटेज बढ़ा दिया जाता है, तो ये पाँच छः भी आ सकता है, दस क्वेश्चन हिंदी इंग्लिश से दिया जा सकता है। तो हिंदी के लिए अभी आप ये तैयारी कीजिएगा, तो यही तैयारी तीस प्रतिशत आपको मेंस में भी लाना है, यही तैयारी वहाँ भी आपको काम आ जाएगा। तो मेंस में आपको बस जीएस पेपर पर ध्यान देना पड़ेगा। अगर आप अभी से पढ़ के जाइएगा तो आपको हिंदी को बिल्कुल इग्नोर नहीं करना। अगर आप इंग्लिश मीडियम से पढ़े हैं तो इस इंग्लिश को तैयारी कीजिएगा, अगर आप हिंदी मीडियम से पढ़े हैं तो इस इंग्लिश को आप इग्नोर कर सकते हो। वैसे चार के चक्कर में अगर आप रहिएगा तो बाकी जो जीके करेंट अफेयर्स है ये आपका कंप्लीट नहीं हो पाएगा। अब यहाँ पर आप ये सोच, आप ये जानना चाह रहे होंगे कि बुक कौन कौन सा पढ़ना है, यानी जीके जो है करेंट अफेयर्स है, तो करेंट अफेयर्स के लिए देखिएगा दोस्तों तो एसपीडी पब्लिकेशन की ओर से हर महीने निकाला जाता है, तो आप ले सकते हैं। वैसे करेंट अफेयर्स आपको करना क्या है कि एग्जाम से लगभग एक महीने तक का पूछा जाता है, तो अभी से आप पढ़ते चलिए। और बाकी जब एग्जाम जिस महीने मान लीजिए दिसंबर में है तो दिसंबर के शुरू में आएगा तो उसको ले लीजिएगा, अच्छे से आप कंप्लीट कर लीजिएगा। नवंबर तक का यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाएगा, एग्जाम से एक महीने तक का पूछा जाता है।
कब तक का पढ़ के जाना है तो एक साल पीछे तक का आपको पढ़ के जाना। बहुत चीज़ें नहीं पूछा जाएगा पीछे से, अगर पीछे से पूछा भी जाता है 2022 का, जो बहुत ज़्यादा हाईलाइट चीज़ें हैं वही पूछा जाता है। तो ये सब आप लोग करवा देंगे। बिहार करेंट अफेयर्स आपको नहीं पढ़ना है, इसमें अगर आएगा भी तो एक क्वेश्चन आएगा, हाईलाइट चीज़ें आएगा, तो वो सब आप लोगों को करवा देंगे। इसके बाद है दोस्तों जीके करेंट अफेयर्स, जीके हो गया तो जीके के लिए लुसेंट जो जीके आप लोग पढ़ रहे हैं एसपीडी, तो देखिए एसपीडी में बेसिक चीज़ें दिया हुआ है, फैक्ट है, ये तो आपको याद करना ही पड़ेगा। इसके बाद आपको दरोगा के लिए जीके, तो इसमें देखिएगा एडवांस लेवल का जीके यानी अच्छे लेवल का पूछा जाता है, तो इसके लिए आपको लुसेंट भी पढ़ना पड़ेगा। और अगर आप क्राउन पढ़ रहे हैं तो लुसेंट क्राउन दोनों आप शामिल कर सकते हैं। और इसके बाद है कि बाकी दृष्टि, ये सब चीज़ें, तो देखिए अगर आपको लुसेंट एसपीडी ये पहले बेसिक जो बुक है अगर आपको ये कंप्लीट हो जाता है तब आप पढ़िए। अगर आप ज़्यादा के चक्कर में रहिएगा, दस बुक पढ़ने से बेहतर है कि आप एक बुक को दस बार पढ़िए। अगर आपको अच्छे से याद रहेगा तभी आप एग्जाम में क्वेश्चन बना पाइएगा। और अगर आप दस बुक को रीडिंग दे दीजिएगा तो इससे क्या होगा, क्वेश्चन थोड़ी बनेगा, आपको पता रहेगा कि हाँ ये ये चीज़ है, लेकिन आपको क्वेश्चन नहीं बनेगा। चार ऑप्शन देखिएगा, आपको लगेगा हाँ ये दो तीन होना चाहिए, अब कौन सा होना चाहिए कैसे पता चलेगा, तो याद रहेगा फैक्ट के साथ तभी आप बना पाइएगा। तो अगर आपकी बेहतर तैयारी है तो बाकी जो एडवांस बुक है ये सब आप ले सकते हैं, जैसे दृष्टि हो गया। और इसके बाद है प्रीवियस ईयर के लिए, तो प्रीवियस ईयर के लिए स्पार्क पब्लिकेशन और भी बहुत सारे पब्लिकेशन का आता है, तो आप ले सकते हैं प्रीवियस ईयर के लिए बुक। बाकी रही बात घटना चक्र, तो घटना चक्र में देखिएगा दोस्तों तो बिहार के लगभग सभी एग्जाम को इसमें कवर किया जाता है। तो यहाँ से क्या होगा, अगर आप क्वेश्चन बैंक बनाते हैं तो और बेहतर हो जाएगा, उसमें बहुत ज़्यादा डिटेल्स डिस्कशन के साथ दिया हुआ रहता है फैक्ट। तो ये सब जो भी बुकें हैं आप पढ़ रहे हैं उसके बारे में आपको पता ही है। और आप लोगों को एक डिटेल्स दूसरे वीडियो में आप लोगों को प्रूफ के साथ दिखाएंगे कौन-कौन से बुक से क्वेश्चन कहाँ-कहाँ से पूछा जाता है, उसको आप देख लीजिएगा। ये तो हो गया कुछ बेसिक बुक, बाकी और जो भी बुकें हैं आपको अच्छा लगे उसको देख लीजिएगा, बाकी आप पढ़ सकते हैं। मैं आपको मेन ये फोकस करना है कि पढ़ना है, ये नहीं कि बुक ले लिए बस रखा हुआ है, इससे काम नहीं चलने वाला। अगर आप पढ़िएगा तभी सिलेक्शन होगा। तो यहाँ से पीटी एग्जाम सिलेबस दोस्तों आपको करेंट अफेयर्स क्लियर हो गया। अब लगभग 20 क्वेश्चन आएगा, 20 से प्लस भी रह सकता है, लेकिन 20 का लगभग वेटेज रहने वाला है। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों साइंस की, तो लगभग 15, इसमें से देखिएगा तो 2-3 क्वेश्चन न्यूमेरिकल बेस्ड पूछा जाता है, फार्मूला बेस्ड, तो ये सब हम आप लोगों को करवा देंगे। 7-8 क्वेश्चन यहाँ पर आप देखिएगा दोस्तों, तो यहाँ पर क्या रहने वाला है मैथ रीजनिंग से, तो मैथ रीजनिंग को बिल्कुल आपको इग्नोर नहीं करना है। 4-4 क्वेश्चन इस बार हिंदी इंग्लिश से पूछा गया है 16 जुलाई वाला में, तो आपको हिंदी ज़रूर पढ़ के जाना है। यहाँ से 4 अगर आप छोड़िएगा, वैसे आप इंग्लिश को इग्नोर करके ही चलते, अगर आप 4 हिंदी को भी छोड़ दीजिएगा तो 8 क्वेश्चन हो जाता है। 8 का मतलब है कि आप 90 ही क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं, तो आपको हिंदी को ज़रूर पढ़ लेना। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों जीके सेक्शन की, हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स चार सब्जेक्ट है। इसमें क्या होता है कि चार सब्जेक्ट है तो दस दस का आप लगभग यहाँ पर वेटेज रखिए, दस क्वेश्चन सभी सब्जेक्ट से आने ही वाला है। यहाँ पर क्या होता है कि इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र क्या होता है, कभी कभी सात आठ क्वेश्चन पूछा जाता है। और इतिहास की बात करें तो इतिहास का वेटेज दोस्तों चौदह से लेकर के सोलह तक रहने वाला, और इस चौदह से सोलह के बीच में देखिएगा तो सबसे अधिक आधुनिक भारत यानी कि मॉडर्न हिस्ट्रीज पूछा जाता है। और सी एस बी सी यानी देखिएगा जो चेयरमैन आए हैं तो एस के के एस द्विवेदी सर, ये पहले सी एस बी सी के चेयरमैन थे, तो बिहार पुलिस में लगभग पाँच क्वेश्चन वर्ल्ड हिस्ट्री यानी विश्व इतिहास से रिलेटेड पूछा जाता है, जिसमें प्रथम विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध, हिटलर से संबंधित ये सब चीज़ें, चीनी क्रांति, रूसी क्रांति, फ्रांसीसी क्रांति, तो उससे रिलेटेड पूछा जाएगा। मित्र राष्ट्र, धुरी राष्ट्र, ये सब आपको देख करके जाना है कौन कौन सा देश शामिल है। पांच क्वेश्चन हो गया। इसके बाद बात करें भूगोल का, तो भूगोल में दोस्तों भारत से रिलेटेड आपको मैक्सिमम क्वेश्चन देखने को मिलेगा। इसके बाद बात करते हैं पॉलिटिकल साइंस की, तो पॉलिटिकल साइंस में दस क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसमें क्या होता है कि सात आठ क्वेश्चन आसान रहता है, बाकी दो से तीन क्वेश्चन आपको थोड़ा हार्ड देखने को मिलेगा, जो ज़्यादा हाईलाइट अनुच्छेद नहीं है ये सब पूछ दिया जाता है। पॉलिटिकल साइंस में आप पूरा स्कोर कर लीजिएगा और आपको जो ज़्यादा ध्यान देना है पॉलिटिकल साइंस पर, क्योंकि इसमें आप दस में से आप आठ नौ क्वेश्चन तक आसानी से बना सकते हैं। इसके बाद आपको जो ध्यान देना है दोस्तों इतिहास में, तो इतिहास में आपको प्राचीन भारत पर ध्यान देना है। प्राचीन भारत में आप सिंधु घाटी सभ्यता को अच्छे से पढ़ लीजिए, मौर्य वंश से रिलेटेड पढ़ लीजिए। इसके बाद बात करते हैं आधुनिक भारत, तो आधुनिक भारत को आप अच्छे से पढ़ के जाइए, पूरा कंप्लीट करके जाइए, यहाँ से अच्छा खासा क्वेश्चन पूछा जाता है। और विश्व इतिहास भी आपको पाँच क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो ये बहुत नहीं है, चार पाँच पेज आपको पढ़ना है, पाँच छः पेज में कंप्लीट हो जाएगा। ये आप लोगों को सारा कुछ कोर्स में देने वाले हैं, जिससे आप आसानी से इसको कंप्लीट करके जाए, पूरा पूरा स्कोर करके जाए। और इसके बाद बात करते हैं दोस्तों भूगोल में, तो भूगोल में आपको भारत से रिलेटेड चीज़ें ज़रूर सभी चीज़ों के बारे में आपको देख करके जाना, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवाएंगे ना तो वहाँ पर आपको सभी टॉपिक क्लियर हो जाएगा कि कौन कौन से टॉपिक कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। और अर्थशास्त्र की बात करें तो अर्थशास्त्र में ज़्यादातर फैक्ट ही पूछा जाता है। तो यहाँ से दोस्तों आपको सिलेबस को लेकर तो क्लियर हो गया, पीटी एग्जाम मेंस एग्जाम में क्या क्या चीज़ें पढ़ के जाना है। देखिए पीटी में अभी आपको क्या है, करेंट अफेयर्स पर, साइंस पर, जीके पर ज़्यादा फोकस करना है। जब यहीं आप मेंस देने जाइएगा तो वहाँ पर आपका मैथ रीजनिंग पर ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा, क्योंकि 25 क्वेश्चन दोस्तों मैथ रीजनिंग से ही पूछा जाता है। तभी आप प्रारंभिक परीक्षा का अच्छे से तैयारी कीजिए, फिर इसके बाद मेंस में आपको अच्छे से लगना है। अभी सबसे पहले तो आपको पीटी ही पास होना है। और साथ ही आपको ये भी क्लियर हो गया कि 2023 और 2023 पैटर्न में क्या कुछ अंतर है, कौन-कौन से टॉपिक आपको, कुछ ऐसे टॉपिक है जिसको आपको इग्नोर करके चलना है, कौन-कौन से टॉपिक पर आपको ज़्यादा ध्यान देना है। अगर आप पूरा वीडियो नहीं देखे हैं दोस्तों तो एक बार पूरा देख लीजिए, फिर आपको सभी चीज़ों के बारे में अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप सभी फटाफट कमेंट करके पूछ सकते हैं, और आप लोगों को वीडियो के माध्यम से भी, अलग-अलग वीडियो के माध्यम से सभी चीज़ों के बारे में एक एक करके संपूर्ण जानकारी दे देंगे।
अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो हम आप लोगों को दोस्तों bihar daroga एग्जाम की हर एक जानकारी और पूरी तैयारी करवाने वाले हैं, तो आप सभी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए।